Hello friends, good morning, सुप्रभात। होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। सो, आज के इस वीडियो में हम निफ्टी, बैंक निफ्टी का एनालिसिस देखते हैं फ्रॉम एस्ट्रो पर्सपेक्टिव। क्या मार्केट में एक शॉर्ट टर्म रिवर्सल वापस आ सकता है या फिर ये ट्रेंड कंटिन्यू होगा and market will fill this gap and move towards its all time high. तो ये दो चीज़ें हमारे ऊपर चल रही हैं, तो हम एस्ट्रो पर्सपेक्टिव से इसको डिकोड करने की कोशिश करेंगे। जैसा मैंने अपने लास्ट ब्लॉग पोस्ट में भी लिखा था ब्रह्मिस्टेक एनालिसिस में कि इस वीकेंड पे एंड नेक्स्ट वीक पे कुछ इंपॉर्टेंट एस्ट्रो इवेंट्स आ रहे हैं, तो उनको मैं डिस्कस करना चाहता था। पास्ट में उन्होंने कैसा how how they performed in the past और आगे क्या हो सकता है, इन दोनों पे हमारा फोकस रहेगा। सबसे पहली चीज़ हम देख रहे हैं, uh, मैं टाइमिंग सॉल्यूशन सॉफ्टवेयर के ऊपर जा रहा हूँ। सबसे पहली चीज़ हम देख रहे हैं कि सन सन एंड मून का जो 180 डिग्री एस्पेक्ट होता है, बेसिकली जो फुल मून, पूर्णिमा एंड अमावस्या जो हमारी दो होती हैं, तो वो हम यहाँ पे देख सकते हैं। उससे पहले यहाँ पे मैंने ड्रॉ किया है, सॉरी ये मैं पहले आपको बता देता हूँ, ये हमने sun sorry moon and Pluto का कंजंक्शन ड्रॉ किया है। मून एंड प्लूटो का जो कंजंक्शन होता है वो शॉर्ट टर्म रिवर्सल्स मार्केट में लाता है। ऐसा हो तो यहाँ पे देखिए ये मार्केट ऊपर जा रहा था, नीचे आया, यहाँ पे ऊपर जा रहा था, ये गैप डाउन होके एक अच्छा ट्रेंड आ गया, फिर यहाँ पे एक शॉर्ट टर्म रिवर्सल हुआ। तो ये शॉर्ट टर्म रिवर्सल्स में बहुत काम करता है, इसको हमने देख के रखा है। आ, आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं कि ये शॉर्ट टर्म रिवर्सल्स में अच्छा इंपैक्ट करता है। हर चौदह पंद्रह दिन में एक साइकिल आती है, पर ये साइकिल अगर आपकी न्यू मून के साथ या फुल मून के साथ भी आ जाए तो वो और भी स्ट्रांग हो जाती है। तो अब यहाँ पे मैंने फुल मून भी डाला है, इसको हम कैलकुलेट करेंगे और देखते हैं कि ये दोनों साइकिल्स कभी मीट हुई हैं क्या। तो ये साइकिल अभी मीट हो रही है, इससे पहले ये मीट इधर हुई थी, यहाँ पे देखिए आपको एक अच्छा रिवर्सल आया। इससे पहले यहाँ पे एक मीट हुई थी, यहाँ पे एक अच्छा रिवर्सल आया। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट रिवर्सल जोन में कैलकुलेट कर सकते हैं। हम देख सकते हैं कि ये साइकिल्स दोनों जब आसपास आ जाते हैं, मतलब मल्टीपल एस्ट्रो साइकिल कन्वर्जिंग, जैसे यहाँ पे यहाँ पे आया, शॉर्ट टर्म रिवर्सल मिला आपको। नेक्स्ट चीज आती है जो जॉर्ज बेयर्स ने अपनी बुक लिखी थी ट्रेंड डिटर्मिनेशन, उसमें एक लिखा होता है Mercury latitude in heliocentric, rule number 38 है इनका। बुक का नाम है George Bayer handbook of trend determination for astrological rules for trader. इसमें उन्होंने लिख के रखा है कि अगर ये four values 0, 3.12, 6.42 and 7 degree ये आ जाती है मरकरी हीलियोसेंट्रिक में, तो some mighty fine tops and bottoms are produced when Mercury in this motion passes on above mention degrees. इसको निकालने के लिए हम सॉफ्टवेयर यूज करते हैं, वो होता है हमारा सोलर फायर। तो इसमें हम ये लैटिट्यूड और हीलियोसेंट्रिक हम देख सकते हैं, तो इसका आउटपुट आपको इधर आता है यहाँ पे, और इसको हमने एक्सपोर्ट करके रखा है और इसकी वैल्यूज मतलब आप मुझे मेल कर सकते हैं। इसका मेरे 2020 से 2025 तक का डेटा है, तो ये डिग्रीज है, 7 डिग्रीज इस साल में सिर्फ इन 5 दिन आई थी, सॉरी नॉट इन पाँच दिन, बेसिकली ये ट्वेल्व बार आएगी और अभी सोलह सत्रह अगस्त को है, तो सोलह अगस्त को तो आप देख सकते हैं कि मार्केट में एक अच्छा अपमूव आ चुका है। अब ये इसके हाई के ऊपर रहता है। बेसिकली अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं तो जो फ्राइडे का लो है twenty two, twenty four two hundred, वो आपका शॉर्ट टर्म स्टॉप लॉस हो जाएगा। और मार्केट अगर रैली एक्सटेंड करता है तो हम कर सकते हैं। और अगर कल यू नो बेसिकली अगर ये twenty four three eighty nine के नीचे आ जाता है तो हम शॉर्ट टर्म रिवर्सल देख सकते हैं। जो इंपॉर्टेंट गेन लेवल है एंड इंपॉर्टेंट चीज़ अगर हम इधर देखें, let me show Nifty chart, इस अपमूव का 50% पॉइंट आता है twenty four four eighty six। अगर कल मार्केट twenty four four eighty या twenty four four fifty के नीचे आ जाता है, फिर twenty four three eighty nine के भी नीचे आता है, इन दो लेवल्स पे आप शॉर्ट्स को ऐड कर सकते हैं with this highest stop loss. और फिर ये मार्केट अगर ट्वेंटी फोर टू हंड्रेड तोड़ देता है तो थ्री लेवल्स पे हम शॉर्ट्स को ऐड करेंगे और फिर हम नीचे के लेवल्स को राइट कर सकते हैं। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये जो सेवन डिग्री आया है ये किस किस दिन आया है, ये देखिए ट्वेंटी टू ट्वेंटी थर्ड फेब को आया है, ट्वेंटी एथ मार्च को आया है, ट्वेंटी ट्वेंटी फर्स्ट जो दो दिन आते हैं तो हम सेकेंड डे को देख लेते हैं, जो भी ट्रेडिंग हॉलीडे नहीं होती है, और ट्वेंटी फोर्थ जून को आया है। तो इनको हम देखते हैं कि मार्केट में कैसे किया। ट्वेंटी फोर्थ जून का तो let me just remove this, twenty four June यहाँ पे आया था, यहाँ से तो बहुत ही अच्छा हमें रिवर्सल देखने को मिला, आ, मतलब मार्केट गैप डाउन हुआ था। और कल भी हो सकता है अगर मार्केट गैप अप होके ओपन हाई बना दे तो फिर ये वापस बेरिश साइड रिवर्सल दे सकता है। उससे पहले हम देखते हैं twenty first May, twenty twenty first May यहाँ पे आया था, ट्वेंटी को एटीन, ये ट्वेंटी फर्स्ट मे हुआ। इसके बाद मार्केट ने इसको अगले ही दिन आप देखिए ऑलमोस्ट फोर हंड्रेड पॉइंट्स का रैली दिया था निफ्टी ने दो दिन बाद। उसके बाद ट्वेंटी एट मार्च और twenty third June, twenty eight March यहाँ पे दिया। इसके बाद कुछ खास मूवमेंट नहीं हुआ, उसी दिन मार्केट अच्छा चल गया था, फिर एक कंसोलिडेट ही करता रहा। और फिर आया था हमारा ट्वेंटी थर्ड फेब्रवरी, ये kind of short term top बना और आपको ऑलमोस्ट थ्री हंड्रेड पॉइंट्स का फॉल मिला था इधर से। तो ये रूल अच्छा चलता है, हमें शॉर्ट टर्म रिवर्सल्स भी देता है। पर इसमें अभी क्या हो रहा है आ, कि आपको प्लूटो का आ रहा है विद पूर्णिमा आ रहा है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब नेक्स्ट एक और इंपॉर्टेंट चीज़ आ रही है जो बहुत ही you know short term trading में काम आती है, वो बेसिकली हो रहा है सन एंड मरकरी का कंजंक्शन। सन एंड मरकरी का कंजंक्शन ये साल में सिर्फ छह बार ही होता है। सन मरकरी का कंजंक्शन ये देखिए यहाँ पे आ रहा है नाइनटीन को, उससे पहले ये आया था इधर, आ, इस दिन आपको एक शॉर्ट टर्म रिवर्सल मिला। साल में छह बार ये इवेंट आता है, शॉर्ट टर्म डाउन मूव मिला, फिर शॉर्ट टर्म रिवर्सल मिला इधर भी, और इधर भी मिला आपको शॉर्ट टर्म रिवर्सल, दो दिन का फॉल, फिर एक अच्छी रैली। तो इन सब चीज़ों के हिसाब से हम देख सकते हैं कि मार्केट में कुछ अच्छा मूवमेंट हो सकता है। और एक और बेयर्स का रूल भी है कि trend changes if retrograde Mercury passes over sun conjunct retrograde Mercury. Bears का रूल, रूल नंबर 22 है, मैं आपको बता देता हूँ, 24, 23, 22। Mercury retrograde passes over the sun. This case is occurs frequently, the effect is a change in trend, इन्होंने लिख के रखा है। तो ये अगर ये भी हमें देखने को मिलता है तो हमें, मैं इसको भी आपको ड्रॉ करके बता देता हूँ। यहाँ पे हमने लगा दिया है sun conjunct over retrograde Mercury, इसको हम कैलकुलेट कर रहे हैं। तो ये कितनी बार आया है, ये एक बार इधर आए, अभी आएगा, इसके पहले यहाँ पे आया था, एक अच्छा फॉल मिला। रेट्रोग्रेड मरकरी है, सन कंजंक्ट, यहाँ पे एक अच्छी रैली आई, फिर यहाँ पे देखिए एक अच्छी रैली आई, ये थोड़ा साइडवेज हो गया, कुछ खास मूवमेंट नहीं आ पाया, और यहाँ पे भी आपको एक साइडवेज में ही रहा। तो it's not a holy grail her time. यहाँ पे एक आपको बहुत ही अच्छा फॉल मिल गया, यहाँ पे भी आपको एक अच्छा फॉल मिला, राइट। तो सन कंजंक्ट मरकरी और एक लॉन्ग टर्म एस्पेक्ट है जो जुपिटर और सैटर्न अपना स्क्वायर बता रहे हैं, तो वो बहुत ही रेयरली आता है, वो लास्ट टाइम आई थिंक 2011 में आया था। लॉन्ग टर्म ट्रेंड चेंजेस भी हो सकता है। तो इन सबको मिला के पॉसिबिलिटी है कि अगर निफ्टी सबसे इंपॉर्टेंट लेवल है 24,486, इसके नीचे आ जाता है 50% ऑफ दिस होल मूव, यहाँ पे प्राइस रिजेक्शन हो जाता है, तो हम देख सकते हैं कि मार्केट में एक शॉर्ट टर्म ट्रेंड चेंज हो सकता है। और बैंक निफ्टी में अगर मैं चलूँ और इसका अगर मैं बड़ा रिवर्सल देखूँ तो 49,209 इधर आ रहा है, आ, ये 49 50% से बाउंस बैक किया। ये जो छोटा रिवर्सल आ रहा है बैंक निफ्टी का इस मूव का, तो इसका 50% इज समवेयर नियर 5250, 5244। तो अगर उसके नीचे आ जाता है तो हमें रिवर्सल हो सकता है, तो वापस ये 49,600 तक आ सकती है बैंक निफ्टी। ये दो लेवल्स हमें ध्यान में रखने हैं। और अगर कल आप ट्रेडिंग कर रहे हैं इंट्राडे तो फर्स्ट 15 मिनट्स का हाई एंड लो जरूर नोट कर लें, क्योंकि इतने सारे ट्रेंड रिवर्सल्स जो मैंने आपको बताए और जो जॉर्ज बेयर्स भी लिख रहे हैं कि जनरली रिवर्सल होता है, तो हमें अपने लेवल्स, हमारा अपना टाइमिंग हो गया, प्लस हमें अपने रिवर्सल्स के लेवल्स ध्यान में रख लेंगे, तो इन दोनों के कॉम्बिनेशन से हम एक अच्छा ट्रेंड पकड़ सकते हैं। और अगर आपको स्टॉक्स में काम करना है तो मरकरी जनरली कम्युनिकेशन हो, रिलायंस, भारती एयरटेल, सन होता है पी एस यूज पे, आ, इन सब स्टॉक्स पे आप नज़र रखिए। एंड, uh, डिफेंस वाले स्टॉक्स पे भी H L and all that पे, तो वहाँ पे हमें एक अच्छा अप मूव या डाउन मूव देखने को मिल सकता है बेस्ड ऑन द लेवल्स जो हमने डिस्कस किए हैं।
So that's about it in this video. तो इसमें हम एस्ट्रो के थ्रू हम रिवर्सल्स कैसे पकड़ सकते हैं उसके ऊपर हमने डिस्कशन किया और कल का एग्जाम्पल से हम देखते पाएंगे कि हमें रिवर्सल मिलता है कि नहीं। Thank you very much for watching. Stay disciplined.